हेलो फ्रेंड्स, मैं नाम Adarsh श्रीवास्तव और आज मैं इन दोनों गाड़ी के बीच में Comparison दिखाने वाला हूँ, जो कि लेफ्ट साइड आप देख सकते हो जो कि पुरानी क्रेटा है और राइट साइड आप देख सकते हो जो कि नई क्रेटा, जो कि सेकंड जनरेशन है और इसकी वाली भी एक नई जनरेशन आने वाली है, थर्ड जनरेशन, तो वो वीडियो मैं कवर करूँगा। लेकिन इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि पुरानी क्रेटा और नई क्रेटा के बीच में क्या डिफरेंस है। अब ये गाड़ी तो फेसलिफ्ट है तो पूरी डिज़ाइन चेंज होगी, लेकिन इंजन वाइज मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे मैंने ये दोनों ही गाड़ी चलाई हुई है, ये गाड़ी का नंबर प्लेट आप देख के पता लगा सकते हो कि ये गाड़ी नई गाड़ी है और ये गाड़ी का नंबर प्लेट लगा सकते हो, काफ़ी यूनिक नंबर है। तो इंजन वाइज अगर मैं बात करूँ तो हाँ चेंजेस है, इस गाड़ी में चेंजेस है, लेकिन अगर मैं प्रैक्टिकल अगर बात करूँ तो कोई ख़ास आपको चीज़ नहीं दिखेगा। लेकिन अगर मैं गाड़ी की बात कर ही रहा हूँ डिफरेंस की, तो इस गाड़ी में सस्पेंशन, भाई सस्पेंशन काफ़ी अच्छी है इस गाड़ी में, आपको ब्रेकर पता नहीं चलेगा इस गाड़ी में, आपको मैं बता रहा हूँ। लेकिन इस गाड़ी में थोड़ा सा आपको सस्पेंशन डाउन लेवल में दिखेगा। तो अगर मैं अगर हैंडलिंग की बात करूँ तो इस गाड़ी में हैंडलिंग अच्छी है, हैंडलिंग अच्छी नहीं, हैंडलिंग थोड़ी सी गड़बड़, का, काफ़ी सॉफ्ट है, मैं आपको दिखाऊंगा अंदर से, लेकिन इसकी हैंडलिंग काफ़ी अच्छी है। तो जैसे कि आप ओवरऑल लुक देख लो फ्रंट से, कई लोगों को ये वाली क्रेटा पसंद आती है तो कई लोगों को ये वाली ही क्रेटा पसंद आती है, क्योंकि अगर आप Second Hand Market में जाओगे तो ये गाड़ी आपको अगर 2016-17 मॉडल की है तो करीब आपको साढ़े आठ लाख में या नौ लाख में आपको मिल जाएगी अच्छी कंडीशन में। और अगर अगर Second Hand Market में जाते हो ये वाली क्रेटा, जैसे कि टॉप मॉडल है, तो आपको करीब ग्यारह से साढ़े ग्यारह बारह लाख में मिल जाएगी ये वाली क्रेटा। तो फ्रंट से कुछ ऐसी दिखती है दोनों। अगर मैं ये क्रेटा की अगर बात करूँ तो यहाँ भी आपको एलईडी का मिलता है डीआरएल, क्योंकि अभी शायद ना दिख रहा हो आपको, गाड़ी पुरानी हो गई इसके। और नीचे आपको फॉग लाइट्स मिलता है। ये भी टॉप मॉडल है, ये भी एस एक्स है, लेकिन ये सेकंड टॉप मॉडल है, इसलिए सेकंड टॉप मॉडल में उस टाइम में सनरूफ नहीं आता था। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ आगे, आपको सनरूफ नहीं मिलेगा। लेकिन अगर वो गाड़ी की मैं बात करूँ, वो भी सेकंड टॉप मॉडल है एस एक्स पेट्रोल में, तो इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ आता है, जो कि काफ़ी बड़ी चेंजेस है, जो कि आप देख सकते हो। और अगर इंटीरियर्स की बात करूं, जो कि ये नई क्रेटा की, तो कुछ ऐसा है। और अगर मैं पुरानी की बात करूं, पुरानी क्रेटा की, तो कुछ ऐसा है। तो अगर मैं बैक की बात करूं तो ये कुछ, और पीछे से ये कुछ ऐसी दिखती है। तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि कई लोगों को ये वाली क्रेटा ज़्यादा पसंद आती है, ना कि ये क्रेटा, क्योंकि एक चॉइस होता है कि हाँ मुझे यही वाले नहीं। काफ़ी लोग Second Hand Market में ये वाली क्रेटा को लेते हैं क्योंकि ये एक, एक बन गई पहचान बन गई, क्रेटा की पहचान बन गई है। लेकिन ये वाली जो क्रेटा है ये आपको काफ़ी न्यू शेप में लगेगी, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। आपको यहाँ पर एलईडी डीआरएल दिख रहा होगा, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। अभी न्यू शेप जैसे कि मैं बताया आने वाला हूँ, तो वो आपको पीछे से पूरी लाइट ये सटे रहेगी कुछ ऐसे करके।
तो अगर गाड़ी की डिफरेंस में बात करूँ तो देखिए जनरेशन में अलग है, तो ऑब्वियस बात है इंटीरियर पूरा चेंज रहेगा, एक्सटीरियर पूरा चेंज रहेगा। लेकिन अगर इंजन की मैं बात करूँ, मैं बाबा बोलूँ ना, दोनों 1.5 लीटर है, कोई चेंजेस नहीं है इंजन में, मैं आपको बता रहा हूँ। थोड़ी मोड़ी चेंजेस मैं बोल सकता हूँ कि कि पिकअप में अच्छा है, एक्सेलरेशन में अच्छा है, लेकिन कोई ख़ास चेंजेस नहीं है। लेकिन अगर मैं बात करूँ इस क्रेटा की, जो कि अच्छी बात है, वो है सस्पेंशन। वो आपको, आप गाड़ी आप चलाओगे, बैठोगे पीछे सीट में, तो आपको फील होगा कि हाँ ये सस्पेंशन थोड़ा सा इस, ये बेटर है सस्पेंशन में <laughs> एज़ कम्पेयर टू ये। बाकी ये नई क्रेटा है तो ऑब्वियस से बात है, इसमें काफ़ी सारा चेंजेस है और अच्छी भी है ये। इस गाड़ी की मैं अगर बात करूँ 20 लाख के अंदर ये इकलौती गाड़ी है जो पैनोमिक सनरूफ देती है। सॉरी 15 लाख के अंदर, मोटा मोटी साढ़े पंद्रह लाख में आपको इससे एक, एक और नीचे मॉडल आता है जो कि एस एक्स एग्जीक्यूटिव होता है, उसमें आपको पैनोमिक सनरूफ मिलेगा। और जैसे कि मैंने ये एस एक्स पेट्रोल में लिया तो इसकी ऑन रोड मुझे पड़ गई अपने शहर धनबाद झारखंड में सोलह लाख चालीस हज़ार में। ये सब मैंने बाहर एसेसरीज में लगाया। और अगर मैं टायर प्रोफाइल की मैं बात करूँ तो ये आपको शायद सिक्सटीन इंच का है, हाँ, और ये आपको सेवनटीन इंच का मिलता है, तो ये भी काफ़ी चेंजेस है। और ये कुछ साइड से लुक, ये आपको थोड़ा सा बॉक्सी टाइप का लगेगा। दोनों में ही थ्री स्टार मिले गाड़ी को सेफ्टी में, लेकिन जो नई वाली क्रेटा आ रही है उसमें फाइव स्टार रेटिंग मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ये जो क्रेटा आप देख रहे हो दुबई में, अगर आप देखोगे यूएई में, ये वाला क्रेटा आपको ज़्यादा दिखेगा, क्योंकि ये क्रेटा अभी भी वहाँ बिकती है। और ये वाला क्रेटा तो काफ़ी मॉडर्न लगता है। अब जितने भी गाड़ी आएगी हुंडई की डिज़ाइन लैंग्वेज आप देख सकते हो कुछ इसी टाइप का रहता है। तो चलिए मैं आपको इंटीरियर दिखाता हूँ इस गाड़ी की तरफ जाके। तो रिक्वेस्ट जितने भी इंपॉर्टेंट सारी चीज़ें थे वो सारी चीज़ में रिक्वेस्ट सेंसर्स मिलता है, साइड में लाइट्स मिलता है, नीचे आपको शायद लाइट नहीं मिलेगा, हाँ जी हाँ लाइट नहीं मिलता है, उस क्रेटा में मिलता है वो क्रेटा में। तो अगर मैं इंटीरियर्स की बात करूँ तो सारी बेसिक चीज़ें हैं। वन लीटर का बोतल आप रख सकते हो यहाँ पर, पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स है, और सीट हाइट एडजस्टमेंट के लिए भी है। ये लेवल लाइट को कंट्रोल करने के लिए लेवल। तो मैं एक बार बंद कर देता हूँ। तो ये कुछ ऐसा दिखता है पुरानी क्रेटा के इंटीरियर, काफ़ी अच्छा लगता है।
स्टार्ट स्टॉप बटन भी मिलता था इसमें। ये सिक्स स्पीड देख रहे हो डीजल में, जो कि काफ़ी अच्छी है। ये यहाँ पर कुछ कंट्रोल्स दी गई म्यूज़िक के, कॉल्स के। यहाँ पर आपको रीसेट का, ट्रिप का, यहाँ पर आपको क्रूज कंट्रोल नहीं मिलता है, जो कि डीमेरिट है। और कुछ ऐसा दिखता है। अगर मैं गाड़ी की बात करूँ कितनी गाड़ी चली हुई है, तो आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा चल गई गाड़ी में। इस, इसलिए इसके कारण इस गाड़ी में थोड़ी सी नॉइज़ आ गई इंजन की। लेकिन हुंडई की रिलायबल है गाड़ी की क्वालिटी में। अगर चलाने की ड्राइव के एक्सपीरियंस की बात करूँ तो वैसे ही की वैसे ही, जिस दिन ये पहले दिन चल रही थी आज भी वैसे ही है। सिर्फ हैंडल में मैं थोड़ी सी मैं बता रहा हूँ कि थोड़ी सी दिक्कत है। और ये कुछ ऐसा दिखता है। पीछे आपको आर्म रेस्ट मिलेगा और ये कुछ ऐसा है, यहाँ कोई लाइट्स नहीं मिलता है। तो चलिए नई क्रेटा की तरफ चलते हैं और देखते हैं। तो ये है नई क्रेटा जो कि twenty twenty two, twenty twenty में लॉन्च हुई थी और ये इसकी थर्ड जनरेशन भी आने वाली, जैसे कि मैं बता रहा था। तो गाड़ी में आप जब बैठोगे तो आपको फील होगा कि आप गाड़ी थोड़ी सी हाइट में बैठ रहे हो उस गाड़ी के Comparison में। दोनों क्रेटा में अगर चेंजेस की बात कर ही रहा हूँ तो हाइट जो लेवल होता है इसका, इसका ग्राउंड क्लियरेंस, ग्राउंड क्लियरेंस है वन नाइन्टी एम एम। उसका ग्राउंड क्लियरेंस मुझे याद नहीं आ रहा है, मैं डिस्क्रिप्शन में या फिर नीचे लिख के बता दूंगा आपको। वैसे यहाँ पावर विंडो से कंट्रोल्स मिलेंगे, काफ़ी प्रीमियम टच दिया गया नई वाली क्रेटा में। इस गाड़ी के मैं अगर प्लस पॉइंट प्लस पॉइंट बताऊं जो कि क्यों क्रेटा के सब तरफ जाते हैं, क्योंकि ये पैनोरामिक सनरूफ है जो कि काफ़ी बड़ी और काफ़ी अच्छी लगती है। पीछे आपको आर्मरेस्ट भी मिलेगा, पीछे दो हेडरेस्ट में कुशन्स मिलेंगे जो कि काफ़ी आरामदायक है, क्रेटा की तरफ से ही आते हैं। और बीच में हाथ रखने के लिए आर्मरेस्ट दिए गए हैं। और ये कुछ ऐसा था, ये आप पेट्रोल मॉडल देख रहे हो। और अगर गाड़ी की मैं माइलेज की बात करूँ तो सिटी में आपको ग्यारह, बारह, तेरह ये तीन लेवल में आपको माइलेज मिलेंगे। और अगर हाईवे में बात करूँ तो प्रैक्टिकल में सोलह से सत्रह, और डिपेंड करता है आप गाड़ी पर, क्योंकि इसमें देखिए एक फीचर आता है क्रूज कंट्रोल, आप ये देख सकते हो। इस मोड में क्रूज कंट्रोल में यही होता है कि गाड़ी को कांस्टेंट स्पीड में चलती है। अगर साठ पर सेट कर दो तो साठ पर चलेगी, क्लच का और एक्सेलेरेटर का कोई यूज़ नहीं करना है, वो ऑटोमेटिक गाड़ी चलते रहेगी। बस आपको ब्रेक यूज़ करना है और जैसे आप स्पीड को इंक्रीज करोगे तो क्रूज हट जाएगा। और कुछ ऐसा दिखता है। अगर इसकी बैक कैमरा की मैं बात करूं, देख सकते हो कैमरा भी काफ़ी अच्छी है। तो डिफरेंस तो काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी अच्छी लगती है। वही मैं बता रहा था कि पंद्रह लाख, साढ़े पंद्रह लाख में एक लौती गाड़ी जो कि पैनोरामिक सनरूफ के साथ आती है, और कोई गाड़ी आपको पंद्रह, साढ़े पंद्रह लाख के नीचे पैनोरामिक सनरूफ नहीं देती है। सिर्फ क्रेटा की इससे एक और नीचे मॉडल आती है एस एक्स एग्जीक्यूटिव। ये जैसे मैंने बताया कि सेकंड टॉप मॉडल है एस एक्स पेट्रोल में, जिसकी प्राइस है ऑन रोड सोलह लाख चालीस हज़ार।
ये सब वो कंपनी से ही आता है, इस दोनों में कंपनी से आता है, कोई आफ्टर मार्केट नहीं की गई है। इस गाड़ी में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको सनवाइज़र नहीं मिलता है, जो कि ये गाड़ी में आपको मिलती है, जो कि कंपनी फिटेड आता है। ये जो काफ़ी अच्छी प्रीमियम लगती है गाड़ी, आप यहाँ से उठा के कर सकते हो। और यहाँ पर जैसे मैं बताया बताया आर्म रेस्ट दिया गया, और ये कुशन्स काफ़ी अच्छा है क्रेटा के जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। और सीट को आप लेवल भी कर सकते हो, ये सीट को जो कि वो क्रेटा में आप नहीं कर पाते हो ये क्रेटा में। जैसे कि ये आप देख रहे हो एक नॉर्मल सीट लेवल देख रहे हो, मुझे अगर सीट को थोड़ी आगे करना आगे करना है तो तो ये मैंने आगे कर दिया, थोड़ी सी आगे हो गई और पीछे करना है, ये सॉरी ये नॉर्मल लेवल हो गई क्रेटा की, ये सीट हो गई। अगर मुझे इसे पीछे करनी है तो अब यहाँ पर एक कंट्रोल दिया गया, उसको दबा के ये कुछ ऐसे पीछे हो गई और ये कुछ ऐसा दिखता है। पीछे दोनों एसी के कंट्रोल्स दी गई है और काफ़ी अच्छी लगती है। और ये कुछ Back Look. तो चेंजेस तो काफ़ी ज़्यादा है, डिज़ाइन में पूरी चेंजेस है। मैं अगर मैं डिज़ाइन की बात करूँ, कुछ पॉइंट्स मैं बताना चाहूँगा एट the end में वीडियो को ख़त्म करते हुए कि डिज़ाइन में हाँ ये क्रेटा ज़्यादा अच्छा है। कई लोगों को वो डिपेंड करता है किसी को क्या पसंद है, लेकिन ये क्रेटा ज़्यादा सुंदर लगती है, बोल्ड लगती है, हाइट में ज़्यादा है, सब कुछ में। लेकिन अगर इंजन वाइज में बात करूँ तो देखिए इंजन वाइज में कोई चेंजेस नहीं की गई है, बस आपको बाहर से चेंज कर देती है कंपनी, लेकिन इंजन में कोई ख़ास चेंजेस नहीं है। हाँ एक्सेलरेशन में थोड़ी चेंज लगेगी, क्लच आप लोग क्लच में शिफ्टिंग अच्छी लगेगी। और गाड़ी की अगर शाइनिंग की मैं बात करूँ तो ब्लैक कलर तो ऐसे ही शाइन करता है, इसमें धूप पड़ी इसलिए आपको ज़्यादा शाइन लग रहा हो, लेकिन ये भी गाड़ी काफ़ी शाइन करती है। दोनों एस एक्स की बैजिंग देख सकते हो जो कि सेकंड टॉप मॉडल है। अगर मैं Boot space की बात करूँ तो हाँ भाई Boot space काफ़ी अच्छा है, इसमें काफ़ी बड़ा सब बूफर लगा हुआ है, इससे काफ़ी जगह आपको नहीं दिख रहा होगा। बटन से कंट्रोल नहीं कर सकते हो, हाथ से कंट्रोल करना पड़ेगा। और अगर मैं इसकी मैं बात करूँ Boot space, इसकी हाँ काफ़ी मैसिव है, उससे बड़ी है कि गाड़ी के डायमेंशंस भी ज़्यादा है पुरानी क्रेटा से Comparison करूँ। यहाँ पार्सल ट्रे मिलेगा आपको, यहाँ पे कोई बटन्स नहीं दी गई है, हाथ से बंद करना पड़ेगा। पीछे वो कैमरा मिलता है और यहाँ पर लाइट्स जो कि हेलोजन लाइट्स दी गई, एलईडी लाइट्स देना चाहिए था। तो जैसे मैंने क्वालिटी की अगर बात करूँ तो हाँ ये क्रेटा की क्वालिटी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि आप जैसे मैंने बंद किया तो अगर आप ईयरफोन में सुन रहे हो तो आपको फील हुआ हो कि भाई इसकी बंद करने पर क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है।
तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो मैं आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और लाइक भी कर लेना, क्योंकि ये वाली जो क्रेटा जो नई शेप आने वाली उससे रिलेटेड भी मैं वीडियो में काफ़ी लाऊंगा, जो कि थर्ड जनरेशन में बार बार मैं बता रहा हूँ, जो कि जनवरी में लॉन्च होगी। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.